मॉर्निंग टू ऑल आज हम लोग डिस्कस करने वाले लास्ट क्लास हम लोगों ने डिस्कस किया था कि किसी भी जगह पर आपके टेम्परेचर और वहाँ पर कितनी बारिश होती है एनुअल प्रेसिपिटेशन कितना होता है। आपने देखा था एक ग्राफ में कितना वहाँ का टेम्परेचर है और कितना वहाँ पर बारिश होती है एनुअल प्रेसिपिटेशन होता है। इन दोनों के बेसिस पे अलग अलग तरह के बायोम बन सकते हैं। बायोम कई तरह के हो सकते थे। जैसे कि आपके इस चार्ट में आप देख सकते हैं बहुत तरह के बायोम बने हुए हैं। यहाँ पर कुछ फोटोग्राफ भी दिया हुआ है। कौन सा बायोम है? पहला डायग्राम आप देख सकते हैं, ये वाला। ये पहला बायोम जो दिख रहा है आपको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है। सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी अगर आपसे पूछा जाए कहाँ पर होती है, सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिविटी कहाँ की होती है, आंसर होगा tropical rain forest. Second number पे डायग्राम जो आपको दिख रहा है, ये डायग्राम आपका है डेसीडियस फॉरेस्ट का। ट्रॉपिकल के बाद कौन सा फॉरेस्ट आता है? डेसीडियस फॉरेस्ट। यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी ट्रॉपिकल से थोड़ी कम होती है, हम्म, यहाँ प्रोडक्टिविटी थोड़ा कम होती है। फिर आपको नीचे ये वाला डायग्राम जो डी डायग्राम दिख रहा है, ये आपका दिख रहा है सी कोस्ट का। सी कोस्ट समुद्र के आसपास के एरिया का, कोस्टल एरिया का दिख रहा है, सी कोस्ट का डायग्राम है। और ये आपका जो सी डायग्राम है नीचे में ये वाला, ये आप देख सकते हैं रूखा सूखा बंजर ज़मीन दिख रही है, यहाँ बायोडाइवर्सिटी बहुत कम है। तो ये कौन सी जगह है? डिजर्ट प्लेस है, मरुस्थल है, ठीक है। तो डिजर्ट प्लेस का डायग्राम आपके चार डायग्राम बने हैं, चार बायोम के डायग्राम आपके एनसीईआरटी बुक में बने हुए हैं। अब आगे देखते हैं, हमने कहा किसी भी जगह में कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म हैबिटेट करेंगे, उनके रहने की जगह, किसी भी जगह की हैबिटेट किस बात पर डिपेंड करती है, वहाँ पाए जाने वाले बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर पर। हम्म? तो आज की क्लास में डिस्कस करने वाले हैं कुछ मेजर एबायोटिक फैक्टर के बारे में। बायोटिक मतलब जिनमें बायो मीन्स होता है लाइफ, जिनमें लिविंग जो लाइफ है जिनमें उनको, जिनमें लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनको वहाँ का बायोटिक फैक्टर बोलते हैं, और जो नॉन लिविंग है उन्हें वहाँ का एबायोटिक फैक्टर बोलते हैं। जब एबायोटिक फैक्टर पढ़ेंगे तो सबसे पहला पढ़ेंगे टेम्परेचर के बारे में, सबसे इंपॉर्टेंट है। किसी भी जगह का बायोम कैसा होगा वहाँ का टेम्परेचर डिसाइड करता है। उसके बाद नेक्स्ट पढ़ेंगे water के बारे में, फिर लाइट के बारे में, और लास्ट में सॉइल के बारे में। ये चार एबायोटिक फैक्टर किसी बायोम को डिसाइड करते हैं। तो नंबर वन स्टार्ट करते हैं टेम्परेचर के साथ, ठीक है। टेम्परेचर की जब हम बात करें, ठीक है, टेम्परेचर की बात करें तो टेम्परेचर जो है अलग-अलग इकोसिस्टम का अलग-अलग जगह का अलग-अलग हो सकता है। टेम्परेचर कैसा होता है इस बात को समझने के लिए धरती का ये ग्लोब का ये डायग्राम देखते हैं। आपके सामने एक धरती, ये पूरे अर्थ का डायग्राम है। इस अर्थ में ऊपर की ओर देखें तो नॉर्थ पोल है, नीचे की ओर देखें तो साउथ पोल है। नॉर्थ पोल को 90 डिग्री एंगल कहते हैं और साउथ पोल को माइनस नाइन्टी डिग्री एंगल के नाम से भी जानते हैं।
और बीचों बीच में, अर्थ के बीचों बीच में जो लाइन है उसे इक्वेटर के नाम से जानते हैं, मिडिल पार्ट में। सबसे ज़्यादा गर्मी कहाँ होती है, सबसे ज़्यादा सन की लाइट कहाँ पड़ती है, तो सबकी सन की लाइट इक्वेटर पे पड़ती है। इसलिए सबसे ज़्यादा हाई टेम्परेचर कहाँ होगा, आपके इक्वेटर पे होगा, मिडिल वाले पार्ट पे। तो अर्थ के मिडिल वाला पार्ट जो है, जिसे इक्वेटर की लाइन दिख रही है आपको, जीरो जिसको दिखाया गया है, तो जीरो डिग्री सेल्सियस बोलो या इक्वेटर बोलो या मिड ऑफ the earth बोलो, यहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्मी होगी, सबसे ज़्यादा हीट होगी। और इससे नॉर्थ पोल की तरफ मतलब ऊपर की ओर जाएंगे तो भी टेम्परेचर कम होता जाएगा, नीचे की ओर आएंगे तो भी टेम्परेचर कम होता जाएगा, क्योंकि वहाँ पर सन की लाइट धरती से नहीं पहुँच पाती। आपको पता है धरती twenty three degree L, twenty three degree angle पे क्या है, टिल्टेड है, और सन की लाइट आपके पूरे जगह पर, सभी जगह पर एक बराबर नहीं पड़ती, कहीं कम पड़ती कहीं ज़्यादा पड़ती। तो जहाँ ज़्यादा पड़ती कहाँ पर, इक्वेटर में, इसलिए इक्वेटर का टेम्परेचर सबसे ज़्यादा हाई होता है। और उससे अगर नॉर्थ पोल की तरफ जाएं या साउथ पोल की तरफ जाएं या ऊपर या नीचे किधर भी जाएं तो टेम्परेचर कम होता जाएगा, और पोल में तो टेम्परेचर सबसे कम होता है। समझ में आया? Pole, south pole, north pole और इक्वेटर, तीन वर्ड आपको इस डायग्राम से क्लियर हो रहे होंगे। तो आते हैं आपके एनसीईआरटी बुक के बारे में पढ़ते हैं। एनसीईआरटी बुक में क्या लिखा है पढ़ते हैं। आपकी बुक लिखती है टेम्परेचर is most, एक सेकेंड कहाँ गया, हम्म, आपकी एनसीईआरटी बुक लिखती है temperature is most important ecological, ecological relevant environmental factor. Temperature सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर में से एक है। हम्म, you are aware that average temperature on the land vary seasonally. आपको पता है हमारे यहाँ का टेम्परेचर सीजन बाय सीजन, अलग-अलग सीजन पे अलग-अलग टेम्परेचर होता है। ठंडियों के दिनों में तो बहुत कम होता है, गर्मियों के दिनों में बहुत ज़्यादा होता है। तो सीजन का भी इफेक्ट पड़ता है हमारे यहाँ टेम्परेचर में। दूसरी चीज़ कि हमारे यहाँ पर इक्वेटर के आसपास के जो अर्थ के एरिया होंगे वहाँ टेम्परेचर हाई होगा, जो पोल के आसपास के होंगे उनमें टेम्परेचर लो होगा। ठीक है, तो टेम्परेचर का इफेक्ट क्या क्या चीज़ों पर डिपेंड करता है। पहला चीज़ बताया आपको सीजन पे, अलग अलग सीजन पे अलग अलग टेम्परेचर होगा। दूसरी चीज़ बताई कि टेम्परेचर इक्वेटर के पास है या इक्वेटर से दूर है, इस पर भी टेम्परेचर डिपेंड करता है। तीसरा चीज़ बोलता है प्लेन टू माउंटेन टॉप। अगर प्लेन जगह है, समतल ज़मीन है, एकदम प्लेन एरिया है, तो वहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा होगा। अगर किसी पहाड़ पे चढ़ जाओगे, माउंटेन पे चढ़ जाओ, किसी पहाड़ी पे चढ़कर देखो, माउंटेन पे टेम्परेचर कम हो जाता है। तो आप देख सकते हो कि माउंटेन पे, पहाड़ों पे चढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे पहाड़ों पे चढ़ते हैं तो ठंड लगने लगती है, इसलिए माउंटेन का टेम्परेचर लो होता है, प्लेन का टेम्परेचर ज़्यादा होता है। तो प्लेन है या माउंटेन है, टेम्परेचर अलग अलग होगा। पोल के पास है या इक्वेटर के पास है, इससे भी टेम्परेचर वेरी करेगा। और सीजन कौन सा चल रहा है इस पर भी टेम्परेचर डिपेंड करता है।
ठीक है, इस तरह आप देख सकते हो कि हाई एल्टीट्यूड पे अगर चले हम, बहुत ऊपर की चले जाए, एक एरिया पे जाएँ, तो आपका टेम्परेचर अलग अलग जगह पर अलग अलग हो सकता है। इसका रेंज सब जीरो से लेकर, मतलब माइनस सब जीरो मतलब जीरो से भी नीचे माइनस भी टेम्परेचर हो सकता है कहीं का, हम्म, और कुछ जगह का टेम्परेचर पोलर रीजन पे जाएँगे तो माइनस में टेम्परेचर होगा, हम्म, और हाई एल्टीट्यूड पे चले जाएँगे अगर, तो हाई एल्टीट्यूड पर ट्रॉपिकल फॉरेस्ट डिजर्ट में चले जाएँ अगर हम, हम्म, रिपीट करते हैं, हाई एल्टीट्यूड पोलर रीजन के हाई एल्टीट्यूड पे पहाड़ी एरिया हो और आपका पोलर रीजन हो तो वहाँ टेम्परेचर बहुत नीचे चला जाएगा, माइनस फिफ्टी तक चला जा सकता है। और अगर हम ट्रॉपिकल डिजर्ट पे चलें तो ट्रॉपिकल डिजर्ट पे चलें, समर का मौसम चल रहा हो तो वहाँ टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो सकता है, प्लस फाइव डिग्री तक हो सकता है। मतलब माइनस फिफ्टी से पचास डिग्री सेल्सियस प्लस फिफ्टी के बीच में कोई भी टेम्परेचर हो सकता है। मतलब अच्छा खासा वेरिएशन टेम्परेचर का हमारे धरती पर है, अलग अलग जगह पे, अलग अलग एरिया पे, ठीक है। और इसी टेम्परेचर के वेरिएशन की वजह से यूनिक हैबिटेट्स है आपके बहुत सारी जगह पर, कहीं कहीं जगह पर जहाँ पर जैसा टेम्परेचर रहेगा वहाँ पर वैसे फॉरेस्ट रहेंगे, जहाँ बहुत टेम्परेचर हाई होगा वहाँ डिजर्ट्स हो जाएगा, जहाँ कम होगा वहाँ पे आपके ट्रॉपिकल, आपके पोलर रीजन आ जाएँगे, टेम्परेट फॉरेस्ट डेवलप करेंगे बहुत ठंडी जगह पे। फिर अगली लाइन कहती है कि यूनिक हैबिटेट्स भी ऑर्गेनिज्म में देखने मिलती है। यूनिक मतलब जैसा सब कोई नहीं करते उससे अलग करते हैं तो उसको बोलते हैं यूनिक हैबिटेट। और यूनिक हैबिटेट के तौर पे बोले तो कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो थर्मल स्प्रिंग पे जिंदा रह सकते हैं। बहुत जहाँ गर्मी होती है थर्मल स्प्रिंग में, जहाँ कोई जिंदा नहीं रह पाता, उतने थर्मल स्प्रिंग पे, उतनी गर्म जगह पे भी कुछ ऑर्गेनिज्म जिंदा रह सकते हैं। कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो डीप सी थर्मल वेंट पर, जहाँ पर समुंदर की गहराई में जहाँ ज्वालामुखी वगैरह फटते हैं, बहुत गर्म गर्म लावा निकलता रहता है, उसे कहते हैं deep sea therm hydrothermal vent. वहाँ टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होता है, इतना हाई कि हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा होता है वहाँ का टेम्परेचर। हम्म, इतना खौलता हुआ गर्म पानी का जहाँ पर होता है, ऐसी जगह पे भी माइक आपके कुछ ऑर्गेनिज्म जिंदा रह सकते हैं, कुछ इकोसिस्टम जिंदा रह सकता है। तो बोले कुछ ऑर्गेनिज्म जो है, कुछ ऑर्गेनिज्म जो है उनका जो कुछ इकोसिस्टम ऐसा है जो यूनिक हैबिटेट में होता है, वरना अलग-अलग का अलग-अलग वेरी करता है। आपको पता है मैंगो ट्री के बारे में जानते हैं, आम का पेड़। मैंगो का ट्री आपको कभी भी कहाँ नहीं मिलेगा, टेम्परेट और कंट्री में नहीं मिलेगा। जहाँ बहुत ठंड पड़ती, टेम्परेट कंट्री मतलब जहाँ बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है उसे कहते हैं टेम्परेट। तो आपको टेम्परेट कंट्री जैसे कनाडा चले जाओ, जर्मनी चले जाओ, वहाँ आम के पेड़ ही नहीं मिलेंगे तुमको। पूरा कनाडा में घूम लो, जर्मनी में घूम लो, आपको आम के पेड़ ही नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेंगे? क्योंकि आम का पेड़ गर्म जगह पर उगने वाला पेड़ है। हमारे इंडिया में बहुत है, देखो गली गली पे आम का पेड़ मिल जाएगा, मैंगो का ट्री, लेकिन कनाडा में, जर्मनी में आम के पेड़ ही नहीं मिलेंगे। क्यों? टेम्परेचर का डिफरेंस की वजह से। ये गर्म जगह पे उगने वाले पेड़ हैं, ठीक है। और दूसरी बात की आम का पेड़ देखोगे तो बहुत बड़ी बड़ी पत्तियाँ होती हैं, उसकी फैली हुई ब्रांचेज होती हैं, और ब्रांच ज़्यादा होने की वजह से जब वहाँ पे कनाडा में, जर्मनी में स्नोफॉल होता है, बर्फबारी होती है, तो ये पेड़ गिरकर दबकर मर जाएगा, इसलिए वहाँ पर नहीं है। ठीक है, अब क्या देखना, मैंगो ट्री कहाँ नहीं मिलेगा? टेम्परेट फॉरेस्ट में मैंगो का ट्री नहीं मिलेगा। ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में खूब मिलेगा, हमारे यहाँ ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, खूब मिलता है हमारे यहाँ। हम्म? ऐसे ही कहता है स्नो लेपर्ड, नाम से मालूम चला स्नो लेपर्ड मतलब कैसा वो लेपर्ड होगा, बर्फीली जगह में रहने वाला होगा, स्नो में रहने वाला होगा। स्नो लेपर्ड आपको केरला में नहीं मिलेगा। केरल गए हो कभी? केरल में बहुत गर्मी पड़ती है, केरल में गर्मी ज़्यादा पड़ती है तो इसलिए वहाँ पे स्नो लेपर्ड नहीं मिलेगा, क्योंकि स्नो लेपर्ड कहाँ मिलेगा? ठंडी जगह पे मिलेगा। तो ठंडी जगह वाले ऑर्गेनिज्म ठंडी जगह मिलते हैं, गर्म जाले गर्म जगह वाले गर्म जगह पे। जैसे आम का ट्री गर्म जगह में रहता है तो आम का ट्री गर्म जगह पे ही मिलेगा। और स्नो लेपर्ड जो है ठंडी जगह में रहता है, जहाँ बर्फ़ होगी, ठंडी जगह होगी, वहाँ पर मिलेगा, केरल पे नहीं होगा कभी भी। टुंडा फिश, एक tuna fish, sorry tuna fish एक मछली है ये टूना फिश, जो आपको ट्रॉपिकल लैंगिट्यूड वाले ओशियन में नहीं मिलेगी जल्दी से, ठीक है, बहुत कम मिलेगी। तो rarely caught beyond tropical latitude in the ocean, ठीक है। तो आपको बोले मतलब बियॉन्ड ट्रॉपिकल, मतलब ये पर्टिकुलर एक टेम्परेचर पे ही रहने वाले ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, समझना। टूना फिश जो है rarely catch beyond tropical latitude in the ocean, tropical latitude के अलावा कहीं और नहीं मिलेगी, मतलब वहाँ मिलेगी उसके अलावा नहीं मिलेगी। You can appreciate the significance of temperature of living organism when you realize that effect of kinetic. देखो समझना ये सब टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ता है, क्यों कुछ ऑर्गेनिज्म किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पे ही रहते हैं और कहीं नहीं रहते हैं। तो इसको समझना, किसी भी ऑर्गेनिज्म के शरीर में देखोगे तो उसके बॉडी में मेटाबॉलिज्म चलती होगी, लिविंग ऑर्गेनिज्म में तो मेटाबॉलिज्म चलेगी ही, मेटाबॉलिक एक्टिविटी होंगी, और बहुत सारी फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी चलेगी, जैसे डाइजेशन चलेगा, रिस्पायरेशन चलेगा, बहुत सारी चीज़ चलेंगी ना। तो फिजियोलॉजिकल और मेटाबॉलिक प्रोसेस चलने के लिए एंजाइम्स की ज़रूरत होती है, पता है ना। और एंजाइम्स जो होते हैं वो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर ही एक्टिवेटेड होते हैं, उससे कम टेम्परेचर होने पर या उससे ज़्यादा टेम्परेचर होने पर उस बॉडी, उसके ऑर्गन, उसकी बॉडी में रहने वाले ऑर्गेनिज्म के एंजाइम जो भी होंगे वो क्या हो जाएंगे, वो सारे एंजाइम्स डीएक्टिवेट हो जाएंगे। और एंजाइम्स डीएक्टिवेट हो जाएंगे तो इससे वो ऑर्गेनिज्म सही से काम नहीं कर पाएगा। हम्म? तो याद रखना, मेटाबॉलिज्म सही से चले किसी ऑर्गेनिज्म की, फिजियोलॉजी सही से चले, इसके लिए टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इसीलिए हर ऑर्गेनिज्म हर जगह नहीं रहता। अगर आपको ले जाकर minus fifty degree Celsius temperature पर रख देंगे तो आपके सारे एंजाइम इनएक्टिव हो जाएंगे, ना आपको भूख लगेगी, ना प्यास लगेगी, ना जिंदा बचेंगे आप, सारे एंजाइम इनएक्टिवेट हो जाएंगे, आपके बॉडी की सारी फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी रुक जाएगी। ज़्यादा गर्मी वाली जगह पर रख देंगे तो घबराहट होने लगती है, बोलते हैं ना ज़्यादा गर्म जगह पे गर्मी में घबराहट हो रही है, क्यों? अंदर की फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी डिस्टर्ब होने लगती है। टेम्परेचर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ऑर्गेनिज्म एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे रहना ही पसंद करते हैं।
अब बात करते हैं few organism can tolerate and thrive the wide range of temperature. कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर भी, टेम्परेचर के वेरिएशन पर ज़िंदा रह सकते हैं, मतलब कम टेम्परेचर पर भी ज़िंदा रह सकते हैं और हाई टेम्परेचर पर भी ज़िंदा रह सकते हैं। मतलब थोड़ा बहुत टेम्परेचर डिस्टर्बेंस हुआ तो उनको कोई खास फ़र्क नहीं पड़ेगा। और ऐसे ऑर्गेनिज्म को यूरो, यूरी थर्मल ऑर्गेनिज्म कहते हैं। यूरी थर्मल ऑर्गेनिज्म, देखो ये वर्ड आपके एनसीईआरटी में लिखा है। यूरी थर्मल किसे कहते हैं? ऐसे ऑर्गेनिज्म जो वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर में सर्वाइव कर सकते हैं। वाइड रेंज मतलब अगर टेम्परेचर कम, थोड़ा कम भी हुआ तो भी ज़िंदा रह जाएँगे, टेम्परेचर थोड़ा बढ़ गया तो भी ज़िंदा रह जाएँगे, मरेंगे नहीं। तो टेम्परेचर को थोड़ा बहुत वेरिएशन को बर्दाश्त कर लेते हैं, उन्हें यूरी थर्मल ऑर्गेनिज्म के नाम से जानते हैं। जैसे इंसान, इंसान को अगर पाँच डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर में रखेंगे तो मर जाएगा? नहीं मरेगा। दस में नहीं मरेगा, पंद्रह में भी नहीं मरेगा, बीस में, पच्चीस में, तीस में, पैंतीस में मरेगा, चालीस तक नहीं मरेगा। तो एक देख रहे हो हम लोग कितने सारे टेम्परेचर का वेरिएशन देख ले, बर्दाश्त कर ले रहे हैं। जीरो डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है कभी कभी ठंडियों में तो हम लोग के यहाँ तो जीरो डिग्री से लेकर चालीस डिग्री तक के टेम्परेचर को बर्दाश्त कर ले रहे हैं आसानी से। तो हम लोग यूरी थर्मल है कि नहीं है? हाँ, हम लोग ह्यूमन आएगा, यूरी थर्मल में आएगा। तो वो सारे ऑर्गेनिज्म जो टेम्परेचर के वेरिएशन को बर्दाश्त कर सकते हैं, थोड़ा बहुत वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर में जिंदा रहते हैं, उन्हें हम यूरी थर्मल ऑर्गेनिज्म के नाम से जानते हैं। इसका उल्टा, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर में रहते हैं, मतलब जो ज़्यादा टेम्परेचर हाई हो गया या टेम्परेचर कम हो गया तो तुरंत मर जाएँगे, उनको थोड़ा भी टेम्परेचर आगे पीछे नहीं चलेगा, हम्म, वो लिमिटेड टेम्परेचर में ही जिंदा रह सकते हैं। जैसे ठंड में रहने वाले ऑर्गेनिज्म सिर्फ ठंड में ही रह सकते हैं, गर्म वाली जगह थोड़ी भी गर्मी बढ़ेगी तो मरने लगेंगे। तो इस तरह के ऑर्गेनिज्म को स्टेनोथर्मल कहते हैं। तो ऑर्गेनिज्म दो तरह के हो गए टेम्परेचर के बेसिस पर, यूरी थर्मल, स्टेनोथर्मल। एनसीईआरटी में दिया हुआ दो वर्ड क्लियर कर लेना। यूरी थर्मल ऑर्गेनिज्म कौन? ऐसे ऑर्गेनिज्म जो wide range of temperature variation को बर्दाश्त कर सकते हैं, which can tolerate in the wide range of temperature variation, उन्हें हम कहते हैं यूरी थर्मल। और जो नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर में रहते हैं, they can not survive in the variation in of temperature, उन्हें हम स्टेनोथर्मल कहते हैं। बहुत सारी मछलियां हैं, आपको पता है स्टेनोथर्मल है, मर जाती हैं तुरंत, टेम्परेचर ज़्यादा वेरिएशन हुआ तो मरने लगती हैं। बहुत सारे ऑर्गेनिज्म जो टेम्परेचर चेंज होने पर मर लगते हैं। खास तौर से आपके वो सारे ऑर्गेनिज्म जो बर्फीली जगह पे, ठंडी जगह पर रहते हैं, वो नॉर्मल टेम्परेचर पे या गर्म जगह पे रह ही नहीं पाते। तो आपके आप याद लिस्ट बना सकते हो, देख सकते हो स्टेनोथर्मल ऑर्गेनिज्म कौन कौन से हैं और किस एरिया में मिलेंगे। स्टेनोथर्मल ऑर्गेनिज्म जो होंगे वो एक पर्टिकुलर रेंज ऑफ एरिया में मिलेंगे, ठीक है। पर्टिकुलर रेंज ऑफ एरिया बोले तो या तो बहुत ठंडी जगह पे होंगे या बहुत गर्म जगह पे होंगे, हम्म? एक पर्टिकुलर जगह पे जहाँ पे वो रहते हैं, उसके अलावा कहीं पे जिंदा नहीं रह सकते हैं। इतनी सी बात क्लियर हो गई।
और आगे चलते हैं तो आप लिस्ट बना सकते हो कौन कौन से प्लांट या कौन कौन से एनिमल्स स्टेनोथर्मल है, कौन कौन से प्लांट्स और एनिमल आपके यूरीथर्मल हैं। हम्म? ऐसे प्लांट जो सिर्फ ठंडी जगह पे मिलते हैं, ऐसे प्लांट सिर्फ जो गर्म जगह पे मिलते हैं, तो ये ठीक है, तो वो क्या कहलाएँगे आपके स्टेनोथर्मल। और ऐसे प्लांट जो लगभग सभी जगह मिल जाते हैं वो आप यूरीथर्मल कहलाएँगे। अब बात करते हैं, ठीक है, आपका बात करते हैं कि बहुत सारा ग्लोबल, ग्लोबल टेम्परेचर देखा जाए, पूरे संसार का टेम्परेचर देखा जाए, टेम्परेचर में वेरिएशन आता जा रहा है, आता जा रहा है, और एक ग्लोबल टेम्परेचर का एवरेज रेंज निकाले तो बढ़ रहा है, डे बाई डे बढ़ता जा रहा है, इंक्रीज होता जा रहा है। और अगर ग्लोबल टेम्परेचर इसी तरह बढ़ता रहा, बढ़ता रहा, इसी तरह डिस्ट्रीब्यूशन उसका बढ़, उसका रेंज बढ़ता रहा, तो आपकी पूरी धरती पानी में डूब जाएगी और बहुत सारी जातियाँ हैबिटेट्स नष्ट हो जाएँगे। चलो अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एबायोटिक फैक्टर की ओर चलते हैं जिसका नाम है water. Water भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। हम्म? अगर टेम्परेचर के बाद सेकंड हाईएस्ट बात करें तो water सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जल ही जीवन है, सबको पता है। लाइफ ऑन the earth, आपको पता है कि धरती का ओरिजिन, इवोल्यूशन चैप्टर आपने पढ़ा होगा कि धरती का ओरिजिन जो अर्थ में लाइफ जो आई थी वो water में ही आई थी, और बिना water के आदमी जिंदा रह नहीं सकते हैं। Water की अवेलेबिलिटी के हिसाब से बहुत सारी जगह होती हैं जहाँ बहुत ज़्यादा बारिश होगी उस जगह को ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कहेंगे। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का डायग्राम याद है आपको? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ये देखो यहाँ पर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में बारिश कितने से कितने डिग्री सेंटीमीटर हो सकती है? डेढ़ सौ से लेकर चार सौ, साढ़े चार सौ तक टेम्परेचर सेंटीमीटर बारिश हो सकती है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में। वहीं पे देखो डिजर्ट में, डिजर्ट में पचास के से भी कम बारिश होती है, जीरो से पचास के बीच में, सेंटीमीटर के बीच में। तो टेम्परे आपका बारिश जो है बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। बारिश के हिसाब से कितनी बारिश होती है किस जगह पे, उस हिसाब से वहाँ का बायोम डिसाइड होता है कि कैसा होगा। सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ होती है? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। और इसीलिए ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में देखेंगे सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी देखने मिलती है। हाईएस्ट बायोडाइवर्सिटी, हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी कहाँ होती है? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, याद रखना। हम्म? और डिजर्ट में सबसे कम होती है, क्यों? डिजर्ट में और बहुत कम बारिश होती है। हम्म? अब डिजर्ट में पानी बहुत कम है तो वहाँ रहने जो भी जिंदा बचेंगे तो बचेंगे, वहाँ लोग मर जाएँगे, सारे ऑर्गेनिज्म मरने लगेंगे। सिर्फ बचेंगे वही जो अपने आप को अडॉप्ट कर लेंगे कहाँ पर? कम पानी में रहने के लिए। हम्म? तो आप देख सकते हो जो ऑर्गेनिज्म अपने आप को अडॉप्ट कर लेते हैं वही सिर्फ डिजर्ट में ज़िंदा रह सकते हैं। जैसे कि आपके जो डिजर्ट के प्लांट वगैरह होते हैं रात को स्टोमेटा खोलते हैं, या एनिमल्स जो होते हैं वो आपके रात को निकलते हैं, दिन भर चूहा चूहे वगैरह रहते हैं डिजर्ट में, जो ज़मीन के अंदर बिल बना के रहते हैं ज़मीन के अंदर, तो वहाँ टेम्परेचर कम रहता है। सिर्फ रात को बाहर निकलते हैं, दिन भर सोते हैं अंदर में और रात को बाहर निकलते हैं। ऐसे अपने आप को अडॉप्ट कर लिया उन्होंने सिचुएशन के हिसाब से कम पानी में रहने के लिए, वही वहाँ पर ज़िंदा बचे हैं।
The productivity and distribution of plants is also heavily dependent on water. Productivity किसी जगह का इन्वायरमेंट या किस बायोम कितना ज़्यादा प्रोडक्टिविटी करेगा, वो किस बात डिपेंड करता है? Water पर। Water ज़्यादा अवेलेबल होगा, प्रोडक्शन रेट ज़्यादा होगा, ऑर्गेनिज्म ज़्यादा होंगे। हम्म? अब बात करें, you might think that organism living in the, आपको ऐसा लगता होगा कि जो लोग समुंदर में रहते हैं या जो ऑर्गेनिज्म आपके तालाबों में रहते हैं, नदियों में रहते हैं, उनको पानी से कभी प्रॉब्लम नहीं होती होगी। तो आपको अगर ऐसा लगता है तो गलत लगता है। जो ऑर्गेनिज्म समुंदर में, तालाब में, नदियों में रहते हैं, उनको भी पानी से प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि पानी कई तरह का होता है। पानी की क्वालिटी अलग-अलग हो सकती है, अलग-अलग क्वालिटी का पानी से उनको अलग-अलग प्रभाव पड़ता है। जैसे कि किसी भी जगह पे पानी क्या होगा, उसका केमिकल कंपोजिशन अलग-अलग हो सकता है पानी का। कहीं का पानी मीठा होगा, कहीं का पानी खारा होगा, सॉल्ट कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, कहीं कम होगा, कहीं का पीएच कम होगा, कहीं का पीएच ज़्यादा होगा। हम्म? इस तरह वहाँ का केमिकल कंपोजिशन, वहाँ का पीएच, वहाँ की सैलिनिटी, ये सब कुछ जो है वहाँ पे अलग-अलग water का अलग-अलग होता है। सैलिनिटी नापने का यूनिट क्या है, तो आपने सुना होगा आपका पीपीटी, पार्ट पर थाउजेंड। पीपीएम तो सबको पता होगा, पार्ट पर मिलियन, तो उसी का भाई है पीपीटी, पार्ट पर थाउजेंड, एक हज़ार में एक भाग। आपके पास अगर आ, एक हज़ार एक हज़ार में आपका वन मार्क्स आया तो बोलेंगे पीपीटी, वन पीपीटी। अगर आपको पाँच, आपके पास पाँच रुपये हैं, एक हज़ार रुपये में से पाँच मार्क्स आए, एक हज़ार मार्क्स का क्वेश्चन पेपर था और आपको पाँच मार्क्स आए तो आप फाइव पीपीटी आए आपको, एक हज़ार में कितना? हम्म? तो अगर पानी में अगर दस मॉलिक्यूल सॉल्ट के हैं, टोटल मॉलिक्यूल्स कितने हैं अगर पानी में एक हज़ार मॉलिक्यूल्स हैं और उनमें से दस मॉलिक्यूल सॉल्ट के हैं तो बोलेंगे टेन पीपीटी सॉल्ट है। सॉल्ट कंसंट्रेशन पानी में अलग अलग हो सकता है, उसको नापने की यूनिट है पीपीटी। सबसे कम सॉल्ट कंसंट्रेशन देखेंगे अगर फाइव पीपीटी है या उससे कम है, पाँच पीपीटी या उससे कम, मतलब एक हज़ार मॉलिक्यूल्स water के एक हज़ार मॉलिक्यूल के बीच में पाँच सॉल्ट के मॉलिक्यूल्स हों या उससे कम हो तो बोलेंगे मीठा पानी है। ठीक है, इनलैंड water कहलाता है ऐसे पानी को, इनलैंड water या मीठा पानी बोलते हैं। नदियों तालाबों में ऐसा पानी मिलता है। अगर आपका सॉल्ट कंसंट्रेशन ज़्यादा हो गया, लगभग तीस पैंतीस पीपीटी के आसपास पहुंच गया, मतलब एक हज़ार में तीस पैंतीस मॉलिक्यूल सॉल्ट के हों water के एक हज़ार मॉलिक्यूल्स में, तो उसको बोलेंगे सम, इसको समुंदर का पानी है, सी water कहलाता है, मेराइन water. मेराइन water जानते हैं ना, समुंदर का पानी। और तीसरा तरह का water होता है आपका जिसमें आपके ब्लैकिश water बोलते हैं, ऐसा water जो कहाँ पर होता है, लेग्यूम में होता है। लगून, लगून किसे कहते हैं? तो लगून की बात करें तो लगून मतलब समुंदर का ही एरिया जो समुंदर से, मेन समुंदर से कटकर अलग हो गया है। देखना जो सी होता है, बड़ा समुंदर होता है, उसमें नदी, कई सारी नदियाँ आकर मिलती हैं। हम्म? इसलिए सॉल्ट कंसंट्रेशन वहाँ नदियों का पानी, मीठा मीठा पानी आकर मिलता रहता है, इसलिए वहाँ सॉल्ट कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा नहीं हो पाता, तीस पैंतीस परसेंट तक ही होता है।
लेकिन समुंदर का कोई टुकड़ा जो कटकर अलग हो गया है, मेन समुंदर से अलग हो गया, समुंदर का ही टुकड़ा है, समुंदर का ही पानी वहाँ भरा हुआ है, सी water ही भरा हुआ है, मराइन water, लेकिन वो टुकड़ा क्या हो गया, पार्ट जो है टूट कर अलग हो गया मेन समुंदर से, और उसकी वजह से वहाँ पर नदियों का पानी आकर मिक्स नहीं हो रहा है। जो पानी है वो भी इवापोरेट कर रहा है हर समय, इवापोरेशन की वजह से पानी अल, आ, जा तो रहा है लेकिन आ नहीं रहा, तो वहाँ कंसंट्रेशन सॉल्ट का ज़्यादा हो सकता है, 100 पीपीटी तक हो सकता है, hundred part, hundred molecule salt के थाउजेंड में, थाउजेंड मॉलिक्यूल्स water के में हंड्रेड आपके सॉरी सॉल्ट के मॉलिक्यूल्स तक हो सकते हैं, हंड्रेड पीपीटी तक हो सकता है वहाँ पर लगून में। तो आपको इस तरह तीन तरह के पानी हो गए। फ्रेश water, फ्रेश water में सॉल्ट कंसंट्रेशन कितना होता है, लेस देन फाइव पीपीटी। दूसरा आपका अगर 30 से 35 पीपीटी के आसपास होता है तो उसको बोलते हैं मेराइन water, और मोर देन 100 पीपीटी हो गया तो उसको बोलते हैं आपका हाइपर सलाइन water. और हाइपर सलाइन water कहाँ मिलता है, लगून्स में मिलता है। हम्म? लगून्स मतलब पार्ट ऑफ सी ओशियन, ठीक है। कुछ ऑर्गेनिज्म अब देखेंगे, कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो हाई सॉल्ट में रह सकते हैं, हम्म, और लो सॉल्ट में भी रह सकते हैं, मतलब उनको सॉल्ट को बर्दाश्त करने की क्षमता, उन्हें वाइड रेंज ऑफ सॉल्ट में रह सकते हैं, मतलब लेस सॉल्ट रहा तो भी जिंदा रह जाएंगे और हाई सॉल्ट रहा तो भी जिंदा रह जाएंगे, दोनों ही कंडीशन में जिंदा रह जाएंगे। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म कहते हैं आपका यूरी हेलाइन। वहाँ पे यूरी थर्मल पढ़ा था हमने, याद करो, यूरी थर्मल जो वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर में रह सकते हैं, थर्मल मतलब होता है टेम्परेचर, और हेलाइन का मतलब होता है salt, H A L I N E, haline मतलब होता है सॉल्ट। तो यूरी हेलाइन वर्ड का मतलब कहाँ होगा, तो यूरी हेलाइन बोलते हैं, मतलब इसका मतलब कि वो आपके यूरी हेलाइन मतलब वाइड रेंज ऑफ सैलिनिटी में, सैलिनिटी मतलब सलाइन water में रह सकते हैं और फ्रेश water में भी रह सकते हैं, तो उसको बोलेंगे आपका यूरी हेलाइन है। प्रोटोजोआ को देखा है आपने? प्रोटोजोआ आपके यूरी हेलाइन का एग्जाम्पल है। प्रोटोजोआ आपके मेराइन water में भी रह सकते हैं और आपके फ्रेश water में रह सकते हैं। उनके अंदर कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स होता है, जिसकी मदद से वो वैक्यूल की मदद से वो अपने आप का पीएच मेंटेन कर सकते हैं, ऑस्मो रेगुलेशन कर सकते हैं अपने आप को। हम्म? तो आप याद रखना कि ऐसा नहीं है कि पानी में रहने वाले ऑर्गेनिज्म पानी में रह सकते, मछली पानी में रहती है तो उसको पानी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं, अगर वो समुंदर की मछली है तो सिर्फ समुंदर में जिंदा रह सकती है, उसको नदियों में ला के फेंक दोगे तो मर जाएगी। और अगर नदी में रहने वाली मछली है तो समुंदर में ले जाके डाल दोगे तो मर जाएगी। क्यों ऐसा हो जाएगा? क्योंकि मछली क्यों है कि अपनी बॉडी को अपने हिसाब से अडॉप्ट कर ली है कि सलाइन water में रहना है या लेस सलाइन water में रहना है, मेराइन water की है या फ्रेश water की है।
अगर उसको ऐसा करोगे तो उसके बॉडी में क्या हो जाएगा, ऑस्मोसिस होने लगेगी। अगर आपने समुंदर की मछली को नदियों में ले आए तो समुंदर में रहने के लिए उसने अपने आप को क्या कर लिया, ऑस्मोटिक प्रेशर अंदर का वैसा मेंटेन कर लिया कि आपका अंदर का ऑस्मोटिक प्रेशर क्या हो जाएगा, उसका उतना हाई है कि बाहर की चीज़ें अंदर ना घुसे, और इसके लिए उसकी बॉडी उसके लिए अडॉप्ट कर ली है। अगर नदी में डाल दोगे तो मछली फूल जाएगी, उसके अंदर इंडो ऑस्मोसिस हो जाएगा, पानी भर जाएगा और मर जाएगी। और नदी में रहने वाली मछली को समुद्र के पानी में डाल दोगे तो वो भी मर जाएगी। क्यों? क्योंकि उसमें एक्जो ऑस्मोसिस हो जाएगा। तो ऑस्मोटिक प्रॉब्लम की वजह से फ्रेश water में रहने वाले ऑर्गेनिज्म मेराइन water में नहीं रह सकते हैं और मेराइन water में रहने वाले ऑर्गेनिज्म फ्रेश water में नहीं रह सकते हैं। हुँ? लेकिन कुछ और, और जो ऑर्गेनिज्म ऐसा नहीं रह सकते हैं, वाइड रेंज ऑफ इसमें रह सकते हैं, दोनों जगह रह सकते हैं, मतलब ज़्यादा सलाइन water में भी रह सकते हैं और कम सलाइन water में भी रह सकते हैं, उनको यूरी हेलाइन कहते हैं। और जो narrow range of saline water में रहते हैं उनको स्टेनोहेलाइन के नाम से जानते हैं। स्टेनोहेलाइन, यूरी हेलाइन। जो ज़्यादा बर्दाश्त नहीं करते हैं, थोड़ा भी टाइम आपका सलाइनिटी चेंज हुई तो मर जाएंगे, तुरंत मर जाएंगे, तो स्टेनोहेलाइन। और जो थोड़ा बहुत बर्दाश्त कर लेते हैं पी आपका किसमें, आपका सॉल्ट कंसंट्रेशन में चेंजेस को, उसको यूरी हेलाइन के नाम से जानते हैं। याद रहेगा, स्टेनोहेलाइन, यूरी हेलाइन। अब तीसरे फैक्टर की ओर चलते हैं। तो तीसरा, तीसरा फैक्टर है आपका लाइट। हम्म, तो लाइट को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट बनाते हैं उसके लिए वीडियो। Thank you.